दोस्तो हाजने एक होर वीडियो रिपोर्ट लाएके चैनल रितेश लखी आनप्लागड हुटते मेरी आज दिस वीडियो रिपोर्ट विच आपा गाल करनी है जकतार सिंग जगी जोहल दी ओही जकतार सिंग जगी जोहल जोकी इंग्लिंड दा, UK दा, सिटेजन है ते 4 नुमंबर 2017 तो बीते पॉने 6 साला तो पारत दियां, पंजाब दिली दियां जिलना दे विच बंद रहा है इस दिल इंकारसरेशन बहुत लंबी चली है आज तो तकरीबन 2 सवा 2 साल पहला आपा दो लग-लग रिपोर्टा बनाए सी इन फैक दो रिपोर्टा दी सीरी सी जिस विच बाजे खाने ते बागे पुराने दी एफाई यारां जिना ने इना टार्गेटिड किलिंग्स दे मामले जो कि साल 2016 तो 2017 ते दर्मियान तकरीबन 16 महीना दोरान सत अजेहियां टार्गेटिड हिट्स जिस विच सत ही लोग मारे जान दे ने हिंदू जथे बंदियां आरेसेस, शिवसेना, हिंदू तक्त दे बहुत अजेहे लीडर उस तो इलावा एक इसाई पादरी सुल्तान मसी सो सत लोग सत वारदातां दे विचे कतल करते जान दे ने कई था तेते गोलियां चल दिया है गियाने टर्गेटिड किलिंग जो की विदेश्यां दे विचे बैठे खालस्तानी अंसरावलों क्रिमिनल्स दे जरीए अंजाम दौाईयां गईयां उस पूरदे पूरे मामले दे विचे जक्तार सिंग जग्गी जोहल दे उटे इलजाम लगे टेरर फंडिंग दे तिन हजार यूके पॉंट्स दी जड़ी अदाइगी सी और जग्तार सिंग जग्गी जोहल ने गुर्शरन बीर जो की यॉर्प बेस्ट एक होर खाड़कू जथे बंदिया नल जुड़या होया ऐलिमेंट है उस नुकी ती जिस तो बाद हर्विंदर मिंटू हैपी पी पी लड़ी सी, एक सीरीज सी जिस तहट एक तो बाद एक लोका दे कतल कराया जारे सी एक अजेही कि नौनी साजी सी जिस दे तहथ पंजाब बी पाईचारक साज नू खराब करले या पंजब दे विचे कٹ-egण्ठी हिंदू पाईचारे दे या इसाई पाईचारे दे लोका द लीडराओं खास करके विशेश तोरते निशाना बनाया जारे सी क्रमिनल्स दे जरीए अपरादियां दे जरीए ते एक नमा मोडस प्रेंडाई वी सी जिसनू समझण दे विच भी तकरीबन साल सावा साल दा समा पंजाब पुलस अदे एना ये नू लगया लेकिन टेरर दर दी जक्तार सिंग जग्डी जोहल ली वक्रे पदर दे पैरलली तुरी यॉर्प ते इंगलेट दे विच जग्डी जोहल दी गिरफतारी या उस दी इंप्लिकेशन जडी इस केस दे विच नॉमिनेशन कीती गई टेरर फंडिंग दे पाक तो उस नू गलब दस्या गया उस दे हाक दे विच समर्थन दे विच ऑनलाइन पेटीशना तुरियां कई मुजारे होए इवन पारलेमेंट यू के दी पारलेमेंट दे विच भी बुद्धे उठे तो आज इस रिपोर्ट नू बनानदा सबाब दो सबाद दो साल बाद मेरेकोल इसली पैदा होया है क्य केज दे विच जमान दिटी गई है सरवोच अदालत दे फैसला जग्डी जौहल उस दे बचापाक दे उस दे हमदर्दा ली एक बहुत चंगी खबर है एक एडवांटेज है एनाईये ले एक बड़ा बड़ा चटका है एनाईये ले चटका इस वासते है क्योंकि पंजाब पंजाब ते हराना हाई कोड़ा रुक किता एक डिविजन बेंच जेड़ा पंजाब ते हराना हाई कोड़ा सी उसने 15 मार्च पिछले साली फैसला सुनाता सी कि ए वालिड नहीं है जस्टिफाइड नहीं है कि जग्डी जौहल नूँ होर जेल दे बिच लंबा समा रख्या जाए लेकिन हाई कोड़ दे इस फैसले दे खिलाफ नैशनल इन्वेस्टिगेशन एजनसी ने रुक किता सुप्रीम कोड़ दा चुनौती दिती जग्डी जौहल नूँ तिन हजार पॉंड टेरर फंडिंग दे रूप पिछ उना अंसरा नूँ सप्लाई करन दे इल्जाम दे इस केस दे बिच जित्थे उसनों रहत मिल चुकी सी इस खिलाफ नैशनल लगाया अपील किती ओ जड़ा फैसला ऐसी हाई कोड़ दा उसनों निरस्त कराना चांदी सी क्योंकि इस मामले दी इस फैसले दी बहुत इंप्लिकेशन को बीर सी उना होर नाव मुकदमया दी इस केस दे बिच अपना पूरा जोर लगाया देखो जित्थे अपना चाड़ियां देश दियां जाज एजनसियां दी चंगी कार गुजारी चायो क्रिमिरल्स नूँ स्मागलर्स नूँ गैंस्टर्स नूँ अतवादियां नूँ फड़के विडेशन विच्छों आमे ले क्या देने एथे होना दे चापे हमारी दविच कार देने ओथे अपना एजनसियां दी कारवाईनिस सलोन ने हैं लेकिन एस केस दे विच तेन जार पॉंड की जगी जाहुल ने सप्लाई कारते ठीक है अपरादिक साजिश है उसनों उस दे खिलाफ को सबक जदों की पांच अधी हार हो इए होन सुप्रीम को पुरदा जड़ा फैसला है जि настоящ Sm ago किता सिर्फ मुकदमा केड़ा सी हा मुकदमा सब तो कमजोर कड़ी बने थे यह कंजोर गड़ी जो की अमित अरोड़ा ना दे एक हिंदू संगठन दे नाल जुड़े होई लुद्याना दे लीडर जिस उते तेन फरवरी दो हजार सोना दे बिच गोली चाल दी है रात साथे अठ वजे उसते खिलाब गोली चाल दी है ते बात दे बिच पुलस दों तफ्तीश कर दिया उसमामले दी एप आया जा तो गोली जान भुज के चलाई ताकि केस बान सके इन्वेस्टिकेशन पंजाब पुलस कर दिये ते कुछी दिना बाद अपनी करिपोर्ट फाइल कर दिये जिस दे विच एस गोली कांड नूँ जो कि तेन फरवरी दो हजार सोडा नूँ होया होंदा है उस नूँ अमित उ यहां टार्गेटेड हिट्स वारदाता जित्ते की कर्मिनल्स दी वर्तों कारके लोका नूँ मरवाया गया आप अपनी पराणी रिपोर्ट दे विच भी बहुत ही डिटेल दे विच जाके उस पूरी दी पुरी इन्वेस्टिकेशन ते उना लोका दी गाल किती है लेकिन एक रीकॉल वज्यों थुनू आज मैं इस रिपोर्ट विच दासना कि जुलाई 2016 तो लेके अक्तूबर 2017 दे विच जडे सत लोका नूँ मारे गया ओना दे विच आराशस दे दो लीडर शामलसन अगस दे महीने अगस 2016 दे जगदीश गगनेजा दा कतल किता जान दा है इस सारी यां targeted killings दे विच आईया इना लोका नूँ फड़या भी गया इना दे खिलाब मुकद में भी चेड़े गये सो आरशस दे जगदीश गगनेजा रवेंदर को साई इस तुलावा हिंदू शिव सेना दा खन्ने दे विच दुर्गादास ना दे एक लीडर दा कतल किता अमिच शर्मा ना दे एक हिंदू तख दे लीडर दा लोध्याने दे विच कतल किता गया सुल्तान मसी पैस्टर नू सलेम ताबरी जड़ा पुलस स्टेशन है अम लोध्याना दे विच उथे उस दी हाथ दे विच कतल किता गया एक इसाई पाईचारे दा पैस्टर सी जिस पंजाब विच हो रहे टार्गेटिट किलिंग्स दे एक केसां दे विच तफ्तीशे एजनसियां, पंजाब पोलस या फिर CBA, जोकि जगदीश गगनेजावर के केसा नो अपने हाथ विच ले चुक किसी, उना दे हाथ कुछ नहीं लागदा प्या सी, ओ गुत्ती ते अपरा फर्वरी 2016 दा केसी, बात दे विच ओस नो भी एना सारी दे सारे केसी देना जोडता गया, एक पैकेज दे एक कंसॉलिडेटिटिट जड़ा केसी ना जोकि बात दे विच इस केस दी इन्वेस्टिगेशन एजनसी बणी, उसने त्यार करके सब नो सारे केसा नो बैक टू ब लोगां दे उत्ते हिंदू पाई चा रहे थे इसाई पाई चा रहे दे लोगां दे उत्ते हुई, डेरे सर्चे सौधे दे कुछ जड़े कंटीन चलान वाले सान ओना दे हमले किते गए, लेकिन इना दी जड़ी फॉंटेन हैड सी, यानि कि जित्तों साजिश चाल दी पेस साल 2017 दे अक्टूबर महीने दे आंत दे वी जाके पहली वड़ी कामया भी हासल हुंदी है, जड़ों की बागा पुराना दी एफायर नंबर 193 दे विच जो की रिजिस्टर किती गई हुंदी है, एक होर टार्गेटिट किलिंग जो की कई साल पहला हुई हुंदी है, गुर यूग के तो पारत आया हुंदा है, जम्मू दा रेन वाला हुंदा है, तो लोग लड़ी दे तायदा मुंदा हुंदा है, चाचे तायदे दोवे मुंदे हुंदे ने, तो लोग लड़ी नो गिरफतार किता जाना है, तलजीत जिम्मी जिमे ही लैंड करता है, उस दा लु वो इस तरीक के देना लुक में चूप में टांक देना लपारत नहीं आया हुंदा लेकिन जिमें ही तलजीद जिम्मी नू गिरफतार किता जानदा है तलजीद जिम्मी दे इंक्शाफ होते एचीज सामने आदी है कि जग्तार सिंग जगी जोहल ने जगी जोहल दी जिस तो बाद आज जिता को जेल दे विच है टार्गेटेट किलिंग्स दे इना वक्षों वाक मामलया दे उल्जे होए ताने बाने नू इक कंसॉलिडेटेटीड कॉंस्पिरेसी बज्जों समझन ते डीकोड करन दे विच जाँच एजनसियां पंजाब पॉलस कामयाब होई CBI कामयाब होई बाद दे विच एना ने इना मुकदमेनों अग्गे तो रया बाद दे विच इस केस दा टेरर एंगल यानि की टेरर फनांसिंग टेरर फंडिंग दा एंगल बनाके 4 नवंबर 2017 दी जेड़ी गिरफतारी होई जग्गी जौहल दी उन्हों भी इंप्लिकेट करता गया इस तो एक लिड़ हफते बाद रमंदीप केनेडियन हरदीप शेरे या होर बहुत से लोग जो की इस ग्राउंड लेवल दी जेड़ी प्लानिंग सीगी है ना वारदातना ली उस केसां दे विच फड़े गए मोटरसाइकल रिकवर होए वैपन्स भी रिकवरियां कीतिया गई है इस अपरादिक साजिस दे नाल जुड़े होए कई लोग का दी मौत हो जान दी है हरविंदर मिंडू पंजाब दी पटेला जेल दे विच उस दी तबियत विगड़न तो बाद उस दी मौत हो जान दी है हैपी पीएच्डी पाकिस्तान चमारा जानता है क्या जानता होत्ते कोई हिंसक चड़फ होई इल्जामें भी लाग दे होगी पार्ति जंसियां नहीं हो काम कराया सी गा सो दो जड़े एहम इस कॉंस्पिरेसी दे अपरादिक साजस दे एंगल दे जुड़े होई लोग सन जो की मास्टर माइंट कहे जान दे रहे उद्वादी मौत हो जान दी है उस तो इलावा घुरशरन वी राज तक हाथ बिच नहीं आया लेकिन पूरा ता पूरा नजला कह 293 नंबर तो तुरियां सी सब दो बटे सेटफ़ एक ता यह सी कि जड़ी तरलोक लाड़ी दी या फिर तलजीत जिम्मी वाली जेड़ी भी थियोरी कड़ी गई सी जिस विच शुरात एक्थों होई सी कि तरलोक लाड़ी ने ए खुलासा किता कि एक 9 mm दा सिंगल शॉट ज तलजीत जिम्मी वलों तलजीत जिम्मी लुक और नोटिस तो बाद जिम्मे पारत आया उसनों गिरतार कर लाड़ी तलजीत जिम्मी जीड़ी दे डिस्चार्ज होगे तफ्तिशा दा मुड मने जान वाले बागे पुराने दे बाजे खाने दे ओ दो केसा दे विचो तरलोक लाड़ी अते तलजीर सिंग जम्मी दा दिस्चार्ज होना एक वड़ा सेट बैक सी जो की अधार बनेया यानि की पिछली रिपोर्ट जो की मैं दो सवा दो साल पहला बनाई सी उस दे विच दस्यासी की बागे पुराने दे एक केस तो पूरी दी पूरी इंवेस्टिकेशन प्रिगर होंदी है तो एक पूरी दी पूरी अपरादिक साजिश बेनकाब होंदी है लेकिन ओही दो केस इक कमजोर कड़ी साबत होई जिस तो बाद जग्गी जोहल दी बेल जड़ी सी जमान दी याचिका है गी है उसनों मंजूरी मिली पंजाब अते हरेना हाई कोट वलो लेकिन एनाई ये ने फिर भी हाई कोट तो बाद सुप्रीम कोट दे भी जाके भी चैलेंज करन दी कोश अमित शर्मा, सुल्तान मसी, ते जड़े डेरे सचे सौधे दे जो ओधे केंटीन चलाण वाले लोकसन इना तमाम मड़र केसिस दे विच जग्गी जोहल दे पूमिकानू ते टेरर फंडिंग दे तिन हजार यूके पॉंड्स देन दी पूरी दी पूरी जड़ी कटना सी उ इना केसा दे विच भी रख्या गया, तो एक केस दे विच जड़िया हुन जमानता है गिया, ओ जग्गी जोहल नो अपलाई कारने है पेनी है ने, चायो हाई कोट दे विच होन, चायो सुप्रीम कोट दे विच केसा नो लड़ना पहना है, तो पॉने 6 साल तो जेल दे रख्या जा सकता है ठीक है नौह होर मामले वचे ने लेकिन की ना तमाम मामलें दे विच उस बाग जादों जग्डी जोहल प्राद अजे तक अदालत दे विच स्थापत नहीं होया है मुकदमा कमेंस तक नहीं हो पाए एक कारणसी की पंजाबत हरेणा हाई कोट ने वीते सा करवाये ते उसनों की में इंटरपेट किता गया जाए जग्डी जोहल नो मिली है वह अपने आप दे बड़ा कमजोर केस सी खुद पंजाब पोलस कह रही सी कि आमत अरोडा ने चूठा पूरा स्टेज मैनेज काम किता ते एक कमजोर केस सी लेकिन होर जडे मामले ने तमाम मामले बहुत सीरियस केसिज ने जो कि जग्डी जोहल टेज बचापाक नो ओही रहायता जो कि इस केस दे विच हाई कोड दे विच मिली है जिसनों सुप्रीम कोर्ट ने अपहल्ड किता है ओहोर केस दे विच भी मिल पौन गया ए बेखना होएगा लेकिन इस वक्त साब दि समय तक जग्डी जोहल नो इनकार्सरेट किता जाएगा ओजी जेल नो बरकरार रख्या जाएगा कि जमानत दी एर रिलीव जो कि इस एक केस दे विच जग्डी जोहल नो आठ अगस दो सुप्रीम कोर्ट ने दिती है हाई कोड दे फैस्त नो आपहल्ड किता है कि इसे नो हादार बनाके ओर मुकदमिया दे विच भी जग्डी जोहल नो फायदा मिल पाएगा ओसमा act हो सकता है जड़ों कि जग्डी जोहल नो वाकी जमानत दा लाहा मिले यानि कि जेल तो बाहर आ आए तो फिलहाल जग्डी जोहल दा जेल तो बाहर आना अजेवी कुछ महीने या शायद कुछ साल भी दूर हो सकता है, ते जाता को जेल तो बाहरांदा है, उस वक्त तक उस दियां, उस दी जड़ी सजा जो समा उसने जेल दे बिच गट्टे है, उस शायद उसनों असल दे बिच जेवधिया परादिक पूमी का इस टेरर फणांसिंग या फंडिंग दे केस दे बिच स्तापत भी होंती है, उस नालों समा जादा ही होएगा, तो इस स्तिथी दे बिच जग्गी जोहल दे नाल इस केस दे बिच इनसाफ होया, या फर नाइनसाफी, ए देखन वाली गालबात रहेगी, जिसनों की आर्ण वाले वो समही चर्चा दे बिच लियावागे जिनों इना केसां दे बिच फाइनल फैसले अदालतां दे ओंदेने, फिलहाल आज दिस रिपोर्ट दे बिच इक रीकॉल सी कोशिश कीती कि उस सारी गल्ला बातनों पा रीकलेट करके थोड़े सामने एक बार दबारा रखिए, दो सवा दो साल पहला रिपोर्ट बनाई सी उना दे लिंक्स नों भी मैं टाग करांगा इस रिपोर्ट देनाल जे तुसे चाहूंगे तो आप डिटेल दे बिच जाके उना लाग लाग टार्गेटिट किलिंग्स दे केस ना ते उस तफिश नों भी समझ सकते हो, बहुत बात तानवाद आज इस रिपोर्ट नों वेक thank you so much